Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही प्यारा सा पत्तों वाला Thalpos का डिज़ाइन, जिसे मैंने थ्री प्लाई ऊन से बनाया है और सात नंबर के क्रोशिया से बनाया है। डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लगेगा। इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले गांठ लगाएंगे, फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः चैन बनाएंगे। छः चैन बना के और जो फर्स्ट वाला हमारा चैन है उसमें इसको ज्वाइन कर लेंगे। यहाँ पे एक सर्कल बना लिया। अब एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे और इस सर्कल से डबल क्रॉसिया बनाएंगे। एक, दो हो गए ये, तीन, तीन, चार, पाँच, ऐसे करके यहाँ पे सोलह डबल क्रॉसिया बनाएंगे। बना लिया सोलह डबल क्रॉसिया इसमें। अब यहाँ जो हमने पहले चैन वाला बनाया था उसमें इसको ज्वाइन कर लेंगे। फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे और सेम जगह से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। अब इसके नेक्स्ट वाले चैन में दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे। एक, दो, दो बना लिया। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे। ऐसे करके हम यहाँ पे सारे चैन में दो डबल क्रॉस, दो दो डबल क्रॉसिया बना लेंगे। नीचे हमने सोलह डबल क्रॉसिया बनाया था, अब सब में दो दो बनाएंगे तो इस पूरे लाइन में टोटल बत्तीस डबल क्रॉसिया बनेंगे। बना लिया पूरा। अब इसको हम यहाँ पे पहले वाले जो चैन वाला था उसमें ज्वाइंट कर लेंगे। ये हमारा सेकंड राउंड कंप्लीट हो गया। अब इसके बाद एक चैन बना के और धागा को कट कर लेंगे। फिर इसमें हम ग्रीन कलर वाला ऊन इसमें ऐड करेंगे। इसको हम कहीं से भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ऐड किया मैंने और फिर यहाँ पे इसको अच्छे से बांध लेंगे। फिर एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच चेन बनाएंगे और सेम जगह से यहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बना लेंगे। फिर इसके नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट चेन में सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे। यहाँ पे टोटल हमने तीन सिंगल क्रॉसिया बनाया। फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक सिंगल क्रॉसिया बना के फिर पांच चेन बनाएंगे और फिर सेम जगह से एक सिंगल क्रॉसिया बनाएंगे। अब हम ये leaf वाला जो डिज़ाइन है उसका बेस बना रहे हैं। और फिर यहाँ पे तीन सिंगल क्रॉसिया तीन चेन में बना लेंगे।
बना लिया। फिर जब चौथा चे, चौथे वाले चैन में एक सिंगल क्रॉसिया बना के फिर पांच चैन बनाएंगे और फिर यहीं से एक सिंगल क्रॉसिया बना लेंगे। ऐसे करके हम इस पूरे राउंड को बनाएंगे। बना लिया पूरा राउंड। अब यहाँ पे हमें लास्ट में क्या करना है, सेम ऐसे ही यहाँ पे तीन चैन में तीन सिंगल क्रॉसिया बनाना है। एक, दो, तीन, बना लिया। अब हम यहाँ से यहाँ पे एक सिंगल क्रॉसिया बना लेंगे इसके बीच से, बना लिया। अब हम क्रॉसिया को निकाल लेंगे इस धागे से और यहाँ से जो इसके बीच वाला चैन है वहाँ से इस धागे को निकालेंगे। निकाल लिया। फिर एक चैन बना लेंगे यहाँ पे और जो हमने ये चैन वाला बनाया था इसमें से डबल क्रॉसिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल क्रॉसिया बनाएंगे इसमें। फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे और यहाँ से एक सिंगल क्रॉसिया बना लेंगे। फिर यहाँ पे पांच डबल क्रॉसिया बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार और पाँच। यहाँ भी हमने पांच डबल क्रॉसिया बना लिया। और फिर इसके बीच में जो हमें यहाँ पे चैन है इसके बीच वाले चैन में इसको एक सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। यह हमारा एक पत्ती यानी कि एक लीफ तैयार है। ऐसे ही हमें सारे लीफ बनाने हैं। अब सेम ऐसे ही यहाँ भी बनाएंगे। पांच डबल क्रॉसिया बनाएंगे पहले। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच डबल क्रॉसिया बनाया। फिर तीन चैन और जो हमारा फर्स्ट वाला चैन है यहाँ पे वहाँ से एक सिंगल क्रॉसिया, फिर पांच डबल क्रॉसिया सेम जगह से। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बना लिया। अब हम यहाँ पे इसको फिर से बीच वाले में इसको एक सिंगल क्रॉसिया से ज्वाइंट कर लेंगे। ऐसे ही करके हम इस पूरे राउंड को बनाएंगे। हमें सारे लीफ ऐसे ही तैयार करने हैं। पूरा बना के दिखाती हूँ।
बना लिया पूरा और यहाँ पे इस धागे को कट भी कर देंगे। अब इसके बाद हम इसमें फिर से रेड कलर वाला ऊन ऐड करेंगे। इसको पीछे टर्न करके ऐड करना है। अब हमें यहाँ पे किसी भी एक चैन में पीछे टर्न करके रेड वाले धागे को यहाँ पे ऐड कर लेना है। कर लिया। फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे और सेम जगह से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। बना लिया। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। इस पत्ते वाले डिज़ाइन को हम पीछे की तरफ टर्न कर लेंगे ताकि दिक्कत ना हो हमें। ऐसे ही करके हमें हर एक चैन में एक एक डबल क्रॉसिया बनाते जाना है। एक, दो, तीन, चार बना लिया, पाँच, फिर इसके नेक्स्ट वाले में छः। अब ऐसे ही करके पूरा बना के दिखाती हूँ इस पूरे चैन में। बना लिया पूरे में। अब हम इसको जो हमने चैन बनाया था उसमें इसको ऐड कर लेंगे। फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे और इसको सीधे वाले साइड में टर्न कर लेंगे। फिर सेम जगह से एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, दो हो गए यहाँ पे। अब इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक, दो, दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे सेम चैन से। फिर इसके नेक्स्ट चैन में एक डबल क्रॉसिया, फिर इसके नेक्स्ट चैन में एक डबल क्रॉसिया, फिर इसके नेक्स्ट चैन में एक डबल दो डबल क्रॉसिया। यानी कि इस पूरे लाइन को हमें दो, दो चैन में एक एक डबल क्रॉसिया, फिर तीसरे वाले चैन में दो डबल क्रॉसिया, ऐसे करके इस लाइन को कंप्लीट करना है। हमने यहाँ पे दो बनाया था। अब इसके बाद दो चैन में एक एक बनाएंगे, एक बनाया, फिर इसके बाद वाले में एक बनाया, अब इसके बाद वाले में दो बनाएंगे, एक, दो। अब ऐसे ही करके पूरे राउंड को बनाना है। पूरा राउंड बना के दिखाती हूँ। बना लिया पूरा राउंड। अब हम इसको यहाँ पे चैन वाले में ज्वाइंट कर लेंगे। कर लिया।
अब फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बनाएंगे और इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले में अब यहाँ पे दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक, दो, सेम जगह से अब यहाँ पे दो बनाएंगे। फिर इसके नेक्स्ट वाले में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे और यहाँ पे अब इस पत्ती को इसमें ऐड करते जाएंगे। पहले पत्ती वाला लिया, फिर उसके बाद नीचे वाला एक लिया और यहाँ से एक डबल क्रॉसिया बना लिया। अब इसके नेक्स्ट वाले चैन में दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक, दो। फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाया, फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाया, एक, और फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाया, बना लिया। अब फिर यहाँ पे एक और सेम जगह से एक और दो डबल क्रॉसिया और फिर यहाँ पे एक डबल क्रॉसिया और यहाँ पे एक डबल क्रॉसिया और अब यहाँ पे ये नेक्स्ट वाला पत्ती ऐड कर लेंगे। यहाँ पे हमें जहाँ पे भी ये पत्ती का कॉर्नर जो है वो सामने पड़े वहाँ उस वाले चैन में इसको ज्वाइन करते जाएंगे। यहाँ पे हमने दो डबल क्रॉसिया बना लिया। अब इसके बाद एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर इसके बाद एक डबल क्रॉसिया। इस लाइन में भी हम दो डबल क्रॉसिया के बाद तीसरे वाले चैन में डबल दो डबल क्रॉसिया बना रहे हैं। ऐसे ही करके पूरे लाइन को बना लिया हमने। फिर एक, दो, तीन, तीन चैन बनाया और सेम जगह से एक डबल क्रॉसिया। अब इसके बाद वाले में एक डबल क्रॉसिया, फिर इसके बाद वाले में एक डबल क्रॉसिया और फिर यहाँ पे एक, दो, दो डबल क्रॉसिया, फिर इसके बाद यहाँ पे एक डबल क्रॉसिया, फिर इसके बाद एक डबल क्रॉसिया और फिर इसके बाद दो डबल क्रॉसिया। इस लाइन में भी हमें सेम ऐसे ही बनाना है। पहले एक डबल क्रॉसिया एक चैन में, फिर उसके बाद उसके नेक्स्ट चैन में एक डबल क्रॉसिया और फिर उसके बाद दो डबल क्रॉसिया। दो चैन में एक एक डबल क्रॉसिया और फिर तीसरे वाले चैन में दो डबल क्रॉसिया। ऐसे करके इस पूरे राउंड को बनाना है। दो बनाया, फिर एक बनाया, फिर एक बनाया, फिर दो बनाया, एक, दो। अब मैं ये पूरा राउंड कंप्लीट करके दिखाती हूँ।
पूरा बना लिया, यहाँ पे ज्वाइंट कर लिया इसको। फिर एक चैन बनाया, एक दो तीन, तीन चैन बनाया, फिर यहीं से एक डबल क्रॉसिया बनाया। अब इसके नेक्स्ट वाले चैन में दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, एक दो, दो बना लिया। अब इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक दो, दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे, फिर इसके नेक्स्ट वाले चैन में एक डबल क्रॉसिया बनाएंगे और इसके नेक्स्ट वाले चैन में दो डबल क्रॉसिया बनाएंगे। ऐसे ही करके पूरे राउंड को बनाना है। बना लिया पूरा। पहले एक बनाना है, फिर एक में दो बनाना है, फिर एक बनाना है, फिर एक में दो। अब यहाँ पे इसको ज्वाइंट कर लेंगे और धागा को कट कर लेंगे। अब इसके बाद हम फिर से ग्रीन कलर का ऊन ऐड करेंगे। यहाँ पे सेम ऐसे ही बनाएंगे जैसे हमने नीचे बनाया था। हमने ग्रीन कलर लिया। अब इसको हम कहीं से भी ऐड कर लेंगे। यहाँ पे एक चैन में, यहाँ पे हमने इसको ऐड किया। फिर चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच चैन बनाया और सेम जगह से एक सिंगल क्रॉसिया बना लिया। फिर इसके बाद एक सिंगल क्रॉसिया, दो तीन, तीन सिंगल क्रॉसिया बनाया तीन चैन में, और चौथे वाले चैन में एक सिंगल क्रॉसिया बना के पांच चैन बनाया और फिर सेम जगह से एक सिंगल क्रॉसिया बना लिया। फिर तीन चैन में तीन सिंगल क्रॉसिया, एक दो तीन, तीन बनाया। फिर चौथे वाले चैन में एक सिंगल क्रॉसिया बना के पांच चैन और फिर एक सिंगल क्रॉसिया। ऐसे करके हम इस पूरे राउंड को बनाएंगे। जब हमारा ये राउंड कंप्लीट हो जाएगा, सेम ऐसे हम ये वाला राउंड बनाएंगे। जब ये राउंड बन जाएगा तो हम इसको टर्न करके पीछे से जो हमने यहाँ पे बनाया था स्टार्टिंग में वैसे बनाएंगे। फिर इसको टर्न करके ये ऊपर वाले तीन लाइन बना लेंगे। ऐसे करके हमें पूरे Thalpos को बनाना है। हमें जितना बड़ा चाहिए, हम इसे जितना बड़ा चाहे उतना बड़ा बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसको दो राउंड तक कंप्लीट किया है, आप इससे बड़ा भी बना सकते हैं। इसको बड़ा बनाने के लिए फिर से यहाँ पे जो ग्रीन वाला डिज़ाइन है वो पहले बनाएंगे, फिर जो रेड वाले लाइन से ये सारे कंप्लीट करेंगे। जब ये पूरा बन जाएगा तब हम इसके बाद झालर भी लगा सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। Thank you.